नमस्कार, मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं Ashish Commerce Classes. मेरे प्रिय साथियों, हम लोग अपने वीडियोस में बात कर रहे थे Management Accounting की, और Management Accounting में हम लोगों ने बहुत सारे टॉपिक को पहले समझा था और जाना था। आज हम लोग समझेंगे कि बजट किसे कहते हैं, यानी व्हाट इज बजट। तो इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि बजट का अर्थ क्या होता है और इसकी परिभाषा क्या होती है। इसमें कहा गया है बजट का अर्थ यानी मीनिंग ऑफ बजट। बजट या व्यावसायिक बजट का आशय, यहाँ पे आप लोग समझेंगे कि जब आप लोग कॉमर्स में बजट की बात करेंगे तो यहाँ पर आप लोग बिजनेस बजट की बात करेंगे, यानी व्यावसायिक बजट की बात करेंगे। और एग्जाम में जो भी क्वेश्चन है वह दो तरीके से आ सकता है कि बताइए बजट क्या है, या फिर ऐसे भी आ सकता है कि बताइए व्यावसायिक बजट क्या होता है। तो इससे आपको घबराना नहीं है। कहा गया है कि बजट या व्यावसायिक बजट का आशय भूतकाल में हुई गलतियों, कमियों, नुकसान तथा लाभ एवं भविष्य की स्थितियों को भांपते हुए वर्तमान समय में लिए गए निर्णयों के अनुरूप तैयार किए गए एक लिखित विवरण से है। यानी कोई भी एक विवरण है यानी स्टेटमेंट है बजट, उसमें क्या होता है कि कंपनी क्या हो रही है, चल रही है, और कंपनी को जो भी पिछले साल अनुभव हुआ है या फिर कंपनी को इस अनुभव में लाभ हुआ है, हानि हुई है, कौन-कौन सी गलतियां कंपनी ने करी हुई है, किसी बिजनेस ने किया हुआ है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए और आगे कंपनी कौन-कौन से कार्य करना चाहती है, उन सारी की सारी गलतियों को सुधारने के लिए अगर कंपनी का सेल्स डाउन है तो कंपनी अपने सेल्स को कैसे अप करेगी, यानी कंपनी अपने सेल्स में कैसे ग्रोथ लाएगी, मार्केटिंग स्ट्रेटेजी कैसी होगी, कॉस्टिंग कैसे करेगी, तो इन तमाम तरह की बातों को ध्यान में रखते हुए कंपनी क्या करेगी, एक ब्यौरा बनाएगी, एक विवरण बनाएगी। उसी विवरण को कहा जाता है बजट। उस बजट में यह देखा जाता है कि किस तरीके से किन किन सेक्टर्स में कहां कहां पे कंपनी को पैसे खर्च करने हैं, ये बातें भी ध्यान रखी जाती हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि जब हमारे देश का बजट आता है तो उसमें क्या होता है, जो भी पिछले वर्षों में यानी पिछले बजट में कमियां रह गई होती हैं उनको सुधारा जाता है, और जो भी भविष्य में जो चीज़ें करनी होती हैं, जिन जिन सेक्टर्स में क्या होता है, जिन जिन सेक्टर्स में जो भी इम्प्रूवमेंट करना होता है उसके लिए पैसे खर्च करने का एक पूरा का पूरा विवरण होता है। तो इसी प्रकार से कंपनियां भी करती हैं, पैसे खर्च करने का विवरण बनाती हैं बजट में। इसी बात को यहाँ पर समझाया गया है। और आसान भाषा में समझा जाए तो कहा जा सकता है कि मौलिक रूप से बजट किसी व्यावसायिक संस्था का किसी निश्चित भावी समय अवधि में संपन्न की जाने वाली क्रियाओं का एक विवरण यानी स्टेटमेंट एवं मानचित्र यानी मैप होता है। तो इस बात को यहाँ पर समझाया गया है मीनिंग में। यहाँ पे मैंने एक एग्जाम्पल दिया है। एग्जाम्पल को आप लोग ध्यान से देखेंगे, समझेंगे और जानेंगे। कोई कंपनी है जो पिछले दस साल से कार्यरत है। इन दस सालों में उसने लगातार प्रगति की है, लेकिन पिछले वर्ष उसकी प्रगति उसके पिछले वर्षों के उसके पिछले वर्षों से थोड़ी कम रही। अब इस स्थिति में वह कंपनी अपनी पिछली स्थिति को देखते हुए तथा भविष्य को ध्यान में रखते हुए पूरी तरह सभी तत्वों का विश्लेषण करते हुए भविष्य में प्रगति करने के उद्देश्य से एक विवरण तैयार करेगी और उसी के माध्यम से सभी कार्यों का संचालन करेगी। इस स्थिति में कंपनी के द्वारा जो विवरण तैयार किया गया है वही बजट या व्यावसायिक बजट कहा जाता है। तो नॉर्मल सी बात है, इस तरीके से एग्जाम्पल में आप लोग समझ सकते हैं। यहाँ पर ऐसा नहीं है कि कोई भी पुरानी कंपनी है वही बजट बनाती है। जो नई नई कंपनियाँ स्टार्ट होती हैं वो भी क्या करती हैं, अपना बजट बनाती हैं। वे क्या करती हैं, तमाम तरह के जो भी एलिमेंट्स होते हैं, जो भी मार्केट के फैक्टर्स होते हैं, उन सारे के सारे फैक्टर्स को ध्यान में रखती है, जो भी वर्तमान समय में और भविष्य काल में अफेक्ट कर सकते हैं बिजनेस को, तो उन सारे के सारे फैक्टर्स को बिजनेस एनवायरनमेंट को ध्यान में रखते हुए, जो भी तमाम तरह के रूल्स और रेगुलेशंस होते हैं उनको ध्यान में रखते हुए क्या करती है कंपनी, बनाती है बजट। तो इस तरीके से जो नई कंपनी होती है वो भी बजट बना के चलती है और पुरानी कंपनियां जो होती हैं वो तो बनाती ही हैं। अब देखते हैं बजट या व्यावसायिक बजट की परिभाषा यानी definition of budget. ICMA London के अनुसार बजट एक वित्तीय विवरण होता है जो किसी नियत अवधि के पूर्व तैयार किया जाता है। यानी जो भी बजट है वह एक वित्तीय विवरण है, यानी फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, जिसमें वित्त संबंधी तमाम तरह की बातें दी गई होती हैं। और यह क्या होता है, एक निश्चित अवधि के पूर्व तैयार किया जाता है, यानी जिस अवधि के लिए यह बजट तैयार किया जाता है वह अवधि बाद में आती है, उससे पहले ही तैयार कर लिया जाता है। जैसे मान लीजिए आपको बजट तैयार करना है अगले पाँच साल के लिए, तो क्या कर रहे हैं आप, आप इस साल तैयार कर रहे हैं बजट अगले पाँच साल के लिए, यानी जो अवधि आने वाली है आगे उसका बजट आप लोग पहले ही तैयार कर ले रहे हैं। आगे कहा गया है जिसमें एक पूर्व निर्धारित उद्देश्य की प्राप्ति हेतु उस अवधि में अपनाई जाने वाली नीति का उल्लेख होता है। यहाँ पर अच्छे से समझा दिया गया है। अगला definition कहता है जो एच जे वेल्डन के अनुसार दिया गया है, कहता है कि बजट एक प्रमाप है जिसके द्वारा व्यक्तियों व विभागों की वास्तविक सफलताओं को मापा जाता है। भाई साहब, जो भी बजट है वह एक प्रमाप है, यानी एक मापक है, उसके द्वारा ही मापा जाता है कि जो भी व्यवसाय जो है और जो भी व्यक्ति हैं उनके विभागों की सफलता कितनी हुई है, यानी जो भी सफलता उसको मापा जाता है बजट के द्वारा ही। तीसरा है ब्राउन तथा हावर्ड के अनुसार ये कहते हैं कि बजट एक दी हुई अवधि की प्रबंध नीति का एक पूर्व निर्धारित विवरण होता है, यानी जो भी दी हुई अवधि है, जो भी आने वाला समय है, उसके प्रबंध नीति का, यानी जो भी फ्यूचर का मैनेजमेंट किया जा रहा है उसकी प्रबंध नीति का एक पूर्व निर्धारित विवरण होता है, यानी जो भी फ्यूचर में किया जाने वाला है उसका एक विवरण होता है, उसको मैनेज करने का एक विवरण होता है, स्टेटमेंट होता है, जो वास्तविक परिणामों से तुलना के लिए एक माप तैयार करता है। और जो भी वास्तविक परिणाम होंगे क्या हो सकते हैं, क्योंकि फ्यूचर क्या होता है, अनसर्टेन होता है और फ्यूचर को कोई जान नहीं सकता, फिर भी एक निश्चित ब्यौरा दिया जाता है, एक निश्चित ही एक निश्चित विवरण दिया जाता है, बनाया जाता है, उसी के हिसाब पर कंपनी चलती है। तो यहाँ पर यह डेफिनेशन दिया गया है ब्राउन तथा हावर्ड के अनुसार। अगला और अंतिम डेफिनेशन है जिसमें कहा जा रहा है क्लेरेंस एल वॉन सिकिल के अनुसार कि बजट एक प्रकार का अनुमान होता है। अच्छी बात है, अनुमान तो होता ही है, जो किसी विशिष्ट भावी अवधि के लिए पहले से बनाया जाता है। इस बात को मैंने आपको पहले ही बता ही दिया हुआ है। यहाँ पर हमने आज बात किया इस वीडियो में कि बजट किसे कहते हैं। यदि आपके पास और कोई प्रश्न है तो उन सारे के सारे प्रश्नों को हमें जरूर बताएं, आपके सभी प्रश्नों का उत्तर हम लोग जरूर देंगे। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को शेयर कर दें और लाइक कर दें। हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।